नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनीष भारती और आप देख रहे हैं संस्कृति आईएएस यूट्यूब चैनल। साथियों, आज का जो हमारा विषय वस्तु है उससे हम सभी दो चार हो रहे हैं। नित्य प्रतिदिन पूरी मानव सभ्यता जो है इस परिस्थिति से अब जूझ रही है। मुद्दा देखिए, रिकॉर्ड तोड़ गर्मी और गर्म होते समंदर पर वैज्ञानिकों की चेतावनी। यहाँ पर आप देखेंगे गर्मी की बात की गई है तो जाहिर सी बात है यह वो परिस्थिति है जिसके बारे में बताने की जरूरत है नहीं, क्योंकि हम लोग जो है व्यवहारिक तौर पर इससे जूझ रहे हैं। लेकिन यहाँ पर जो एक बातें कही गई है रिकॉर्ड तोड़, ठीक है, मौसम है तो गर्मी का मौसम तो होगा ही, जाड़े का मौसम होगा ही, लेकिन जब विषम परिस्थिति बन जाती है, विषम जलवायु हो जाता है, उसके वजह से जो टेम्परेचर है लगातार बढ़ता चला जाता है, उसको लेकर के बात की जा रही है। और इसका प्रभाव जो है समुद्र पर भी पड़ता है। समुद्र का जो है वह भी पानी वहाँ गर्म हो रहा है, वहाँ का जलस्तर बढ़ रहा है, इससे भी तरह तरह की समस्याएं उत्पन्न हो रही है मानव सभ्यता पर। इसको लेकर के वैज्ञानिकों ने चेतावनी जारी की है, उस पर लेकर के हम बात करेंगे। उससे पहले आपके लिए एक सूचना है, और सूचना यह है कि संस्कृति आईएएस में नया फाउंडेशन बैच की शुरुआत हो रही है और उसकी तारीख तीन अगस्त रखा गया है शाम के छह बज के तीस मिनट पर। इस बैच की खासियत यह है कि यह फाउंडेशन कोर्स होगा, यानी कि प्रीलिम्स और मेंस दोनों ही सेगमेंट की पूरी पढ़ाई कराई जाएगी। हाइब्रिड कोर्स होगा, यानी कि ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही मोड में आप कक्षाएं ले सकते हैं। इसके अलावा वे सभी लोग जिनका वैकल्पिक विषय इतिहास या भूगोल रहा है, उनके लिए भी नया बैच स्टार्ट हो रहा है। इतिहास जो है आज ही यानी कि 24 जुलाई से शुरुआत इसकी हो चुकी है और वक्त रखा गया है आठ बज के तीस मिनट सुबह का। और इतिहास जो है वैकल्पिक विषय अखिल मूर्ति सर के द्वारा पढ़ाया जाएगा और भूगोल वैकल्पिक विषय कुमार गौरव सर के द्वारा। भूगोल का जो वैकल्पिक विषय है उसकी जो तारीख है वह 26 जुलाई है, आप नोट कर लीजिए, और वक्त इसका भी साढ़े आठ बजे सुबह रखा गया है। यहाँ कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, आप संस्कृति आईएएस के वेबसाइट पर भी जाकर के कॉन्टैक्ट नंबर है विजिट कर सकते हैं, वहां से कॉल कर सकते हैं। इस संदर्भ में आपको विस्तृत जानकारी की यदि जरूरत हो तो वहां से आप जानकारी प्राप्त करके अपना सीट सुनिश्चित करा सकते हैं। चलिए हम अब अपने टॉपिक की ओर चलते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि यह विषय वस्तु चर्चा में क्यों है। रिकॉर्ड तोड़ पारा और गर्म होता समंदर, ये दो बातें की गई है, यानी कि गर्मी लगातार बढ़ती जा रही है और इसका कहीं न कहीं प्रभाव यह होगा कि समंदर का जो जलस्तर बढ़ेगा और जलस्तर बढ़ने का कारण है कि समुद्र भी गर्म होती जा रही है। तो वैज्ञानिकों ने इस स्थिति को लेकर के चेतावनी बताई है। और यहाँ पर देखिए एक वर्ड लिखा है, अनदेखी परिस्थिति। तो कुछ परिस्थितियां ऐसी है जिसको हम लोग नजरअंदाज कर रहे हैं, बहुत गंभीरता से उस पर विचार नहीं कर रहे हैं, जिसके वजह से हमारे लिए, पूरी वसुंधरा के लिए, पूरी धरती के लिए समस्या खड़ी होती जा रही है। इस संदर्भ में हम बात करेंगे और इसके हम प्रमुख बिंदु को देखेंगे। हम यह समझेंगे कि यूरोप की क्या स्थिति है, हम पाकिस्तान की स्थिति देखेंगे, साथ ही हम भारत के रहने वाले हैं तो हमारे लिए यह लाजमी हो जाता है कि हम भारत की स्थिति पर भी नजर दौड़ाएं। चलिए प्रमुख बिंदु देखते हैं।
प्रमुख बिंदु में ये दो तीन बातें, जैसा कि मैंने कहा कि तापमान में रिकॉर्ड बढ़ोतरी हो रही है, लगातार जो है टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है। उसके अलावा समुद्र का सतह जो है लगातार गर्म होता जा रहा है और एक महत्वपूर्ण विषय है, अंटार्कटिक सागर में बर्फ लगातार पिघल रहा है। तो बर्फ पिघलने से क्या होगा, यहाँ पर देखिए, अंटार्कटिक सागर में जैसे ही बर्फ अधिक पिघलना शुरू होगा तो समुद्र का जलस्तर बढ़ता जाएगा और समुद्र का जलस्तर बढ़ गया तो जो भी समुद्री किनारे के द्वीपीय शहर होंगे, देश होंगे, निश्चित तौर पर वह जल समाधि ले लेंगे, यानी कि वह डूब जाएगा। तो धीरे धीरे मानव सभ्यता के लिए यह संकट बन के उभरेगा। यदि इस तस्वीर को आप देखें, ग्लोब के इस स्थिति को, तो यह जो रेड और ब्लैक दिखाया गया है, यह इसे दिखाता है कि गर्मी पूरे दुनिया में, धरती पर पूरे ग्लोब में किस तरह से लगातार बढ़ती जा रही है। तो यह समस्या बनकर के उभरा है। अब यहाँ पर देखिए, संयुक्त राष्ट्र का कुछ इस पर एक रिसर्च करके कुछ कहना है और संयुक्त राष्ट्र ने यूरोप के संदर्भ में कहा है कि यूरोप में चल रही जो भयंकर लू है वह जानलेवा प्राकृतिक आपदा है। तो नेचुरल डिजास्टर तक कह दिया गया है इसे, जो लू चल रही है इसे गर्मी के वजह से, और कहा गया है कि इसने तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। मौसम की मार जो है यूरोप के कई देशों पर पड़ा है, लेकिन सबसे अधिक प्रभावित होने वाले यदि देश देखें तो जर्मनी का नाम बहुत आगे आता है। जर्मनी के अलावा फ्रांस का भी नाम आता है। आप कहते हैं धरती का एक तरह से स्वर्ग स्विट्जरलैंड को कहा जाता है, काफ़ी खूबसूरत जगह है। स्विट्जरलैंड की स्थिति भी बहुत अच्छी नहीं कही जा रही है, यूके की भी स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। तो इन सभी जगहों पर देखा जा रहा है कहीं बहुत अधिक बारिश हो रही है तो कहीं पूरा सूखा पड़ा हुआ है, टेम्परेचर लगातार बढ़ता जा रहा है। फ्रांस में तो पिछले साल लोग यहाँ तक कहना शुरू कर चुके थे कि धरती पर अब जो है मानव सभ्यता की समाप्ति होने वाली है, गर्मी इतना अधिक बढ़ गया, यानी कि आप समझ लीजिए यूरोप में इतना टेम्परेचर नहीं होता है, प्लस फोर्टी प्लस डिग्री टेम्परेचर चला गया था सेल्सियस में देखें तो इसको लेकर के बहुत तरह की समस्याएं वहां उत्पन्न हो गया। अगर हम ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया हो, वेल्स हो, न्यूजीलैंड हो, वहां भी स्थिति लगातार खराब होते जा रहा है और वहां पर बारिश बहुत ज्यादा पड़ रही है। ठीक है, बारिश की मात्रा काफी अधिक हो गई है, जिसके वजह से बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो गई है, जनजीवन काफी प्रभावित हो गया है। और यदि पूरे यूरोप की बात करें और पिछले लगभग आप तीन साल का देख लें तो यूरोप में पिछले तीन साल में तकरीबन तीन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ गया है। और यूरोप के लोग इस स्थिति के लिए बहुत अभ्यस्त नहीं है, इसके वजह से उन्हें और भी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं कि यूरोप की यह स्थिति क्यों बनी हुई है। वैज्ञानिकों के नजरिए से देखेंगे तो वैज्ञानिकों का कहना है कि गर्मी की जो स्थिति है उसका रवैया काफी सख्त है और इसका कारण बताया गया है कि देखिए तापमान में लगातार उसकी आवृत्ति में वृद्धि हो रही है, तीव्रता में काफी वृद्धि हो रही है और जिसके वजह से कहीं न कहीं ऐसा हो रहा है कि पूरी धरती गर्म हो रही है और यूरोप भी उससे अछूता नहीं रह गया है। अगर हम यूरोप के संदर्भ में बात करें आंकड़ों पर तो यूरोप के 1977 क्षेत्रों में जंगल की आग धधक रही है। अब जंगल की आग से आप गर्मी का क्या कनेक्शन देखते हैं? देखिए, यहाँ पर अगर गर्मी बहुत तेज होगा जहाँ भी, वहाँ क्या होगा? हीट वेव चलेगा और हीट वेव की वजह से संभव है कि जंगलों में आग लग सकता है और जब जंगल में आग लगेगा तो वह आग रिहायशी इलाकों तक पहुँच जाएगा और वहाँ की जो हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर है, शहरी क्षेत्र हो, ग्रामीण क्षेत्र हो, व्यावसायिक क्षेत्र हो, इन सभी को वह तबाह करना शुरू कर देगा। इन आंकड़ों में देखिए, आग लगने की संख्या उसकी बारंबारता पर नजर दौड़ाते हैं। जनवरी, अप्रैल, जुलाई और अक्टूबर तक की स्थिति अगर आप देखेंगे और यहाँ पर देखिए 2006 से 2021 का औसत अगर आप देखेंगे तो 1000 के आसपास है। आगजनी की घटना की बात कर रहा हूँ, हीट वेव की वजह से जंगल में जो लगता है। यहीं अगर आप 2022 की स्थिति को देखेंगे तो यहाँ से आप देख लीजिए तो यह तकरीबन आपको 1700-1800 के आसपास, यानी कि 1977 क्षेत्र भी बताया गया है टोटल, तो यह स्थिति हो गया है, यानी कि लगातार हीट वेव बढ़ता जा रहा है और इस वजह से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। अब पाकिस्तान की थोड़ी बात कर लेते हैं यूरोप के बाद। पाकिस्तान हमारा पड़ोसी मुल्क है, तो वहाँ पर सिर्फ राजनीतिक घटना चक्र का हम पर प्रभाव नहीं पड़ता है, बल्कि वहाँ यदि प्राकृतिक उथल-पुथल भी कुछ होता है तो हम भी उससे अछूते नहीं रह जाते हैं। यदि आपको ध्यान हो तो पिछले साल पाकिस्तान में भयंकर बाढ़ आया था, पूरा पेशावर का क्षेत्र जो है पूरी तरह से तबाह हो गया था। तो इस बार जो पिछले बार भीषण बाढ़ के चपेट में पाकिस्तान आया, तो इस बार जो है पाकिस्तान में मानसून के इस मौसम में भारी बारिश का सामना पाकिस्तान कर रही है। देखिए, पाकिस्तान का ये हिस्सा जो है पूरा और भारत का ये जो पश्चिमी हिस्सा भारत का पूरा पड़ जाएगा, यहाँ भी स्थिति अभी रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है। यानी कि मुंबई में लगातार बारिश हो रही है, गुजरात में बारिश हो रहा है, पूरा सूरत शहर डूब गया है। इसके अलावा राजस्थान में, राजस्थान में इतनी बारिश नहीं होती है, लेकिन इस बार काफी बारिश हो रही है। दिल्ली का हाल तो आप देख ही रहे हैं। तो और कई जगह ऐसा है जहाँ सूखा पड़ा हुआ है। तो पाकिस्तान के अलावा अब हम भारत के तरफ चलते हैं और भारत पर थोड़ा सा विस्तृत बात कर लेते हैं। देखिए, भारत का एक बड़ा हिस्सा इस बार रहा है जहां बहुत अत्यधिक बारिश हुई है और बारिश की स्थिति में बताऊं तो जम्मू कश्मीर की स्थिति आप देख लीजिए, हिमाचल प्रदेश की स्थिति देखिए, उत्तराखंड की स्थिति देखिए, आप चंडीगढ़ लीजिए, पंजाब, दिल्ली की हालत आप देखे हैं कि दिल्ली में बाढ़ आ गई है। दिल्ली में कहा जा रहा है कि पिछले 60 साल में यह स्थिति नहीं हुआ था बारिश का। तो इन सब स्थिति में देखेंगे तो लगातार कहीं ना कहीं आपको नजर आएगा कि विषम जलवायु परिस्थिति का सामना हम लोग कर रहे हैं। वहीं देश के कुछ हिस्से में देखेंगे तो जहां सूखा पड़ा हुआ है, जैसे उत्तर प्रदेश का पूर्वांचल का हिस्सा पूरा देख लीजिए, ठीक है, बनारस से होते हुए, वाराणसी से होते हुए और गोरखपुर का हिस्सा या संपूर्ण बिहार देख लीजिए। और बिहार का जो उत्तरी भाग है मिथिला, वहां करीब बारिश होती थी अमूमन, लेकिन इस बार मानसून के मौसम में अभी बहुत अधिक बारिश नहीं हुई है, तो वहाँ भी सूखा जैसा स्थिति बना हुआ है। तो कहने का तात्पर्य है कि कहीं अगर बारिश हो रही है तो बहुत अधिक बारिश हो रही है और कहीं सूखा पड़ा है तो बहुत अधिक गर्मी है, बहुत अधिक सूखा है, इसके वजह से जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त है। अब देखिए, देश का चालीस फीसदी हिस्सा जो है अधिक बारिश और बाढ़ की स्थिति को झेल रहा है। अधिक यहाँ पर इस बात पर नजर डालना है। सामान्य बारिश हो तो वो अच्छा है, क्योंकि देखिए सामान्य बारिश होगा तो मानसून जो होता है भारत के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि देखिए मानसून से एक चीज जोड़ के देख लीजिए, जब भी मानसून आएगा ना तो भारतीय कृषि जो है, खेती जो है, वह मानसून पर टिका हुआ है। ठीक है, तो मानसून सही समय पर हो, नियत समय पर हो और बहुत उचित मात्रा में आए बारिश, तो फिर भारतीय कृषि के लिए बहुत अच्छा है। लेकिन यदि यह स्थिति नहीं होता है तो इसका उलट भी होगा और यही देखा जा रहा है। तो अभी भी देश का एक हिस्सा बारिश से बहुत त्रस्त है तो दूसरा हिस्सा बारिश के लिए तरस रहा है, इसे देखना है। देखिए, यदि हम मैं बात करूं कि किस राज्य में कितनी बारिश हुई है, एक औसत आंकड़ा देख लेते हैं। देखिए, राज्य यहाँ है और कई राज्यों के नाम है। बारिश मिलीमीटर में होगा, सामान्य बारिश की स्थिति यहाँ दिखाई गई है और कम ज्यादा कितना हुआ इसे दिखाया गया है। यदि राजस्थान में देखें तो एक दशमलव छह एम एम हुआ है और चार दशमलव नौ सामान्य है, यानी कि तीन दशमलव तीन कम हुआ है। मध्य प्रदेश की स्थिति देखें तो दशमलव चार जो है एम एम अधिक बारिश हुई है। हम दिल्ली में रहते हैं तो दिल्ली की स्थिति देखेंगे तो चार दशमलव पाँच है, तो सामान्य जो है आठ दशमलव तीन तो कम हुआ है यहाँ तीन दशमलव आठ। लेकिन जो उत्तराखंड हिमाचल में बारिश हुआ है उसके वजह से वहां का पानी, हथनीकुंड बैराज के बारे में आप जानते ही हैं, हमने क्लास लिया था हरियाणा का, तो वहां से जो पानी छोड़ा गया तो यमुना यमुना का जलस्तर काफी बढ़ा और यमुना का जलस्तर इतना बढ़ गया जितना पिछले साठ साल में नहीं हुआ था। इस वजह से पूरी दिल्ली जो है रिहायशी इलाकों में पानी बढ़ गया और बाढ़ आ गया। तो ये आंकड़े आप देख रहे हैं। अब तक देश में बारिश की क्या स्थिति है इसे देखिए। तेरह जुलाई तक दो सौ उन्यासी एम एम बारिश हुई, जबकि दो सौ पचहत्तर एम एम बारिश होनी चाहिए थी। ये सामान्य से एक प्रतिशत ज्यादा बारिश है और इसके वजह से अस्त व्यस्त स्थिति हुआ। यदि उत्तर पश्चिम भारत की हालात देखेंगे, उत्तर पश्चिम कहने का मतलब भारत में है कि जो दिल्ली वाला हिस्सा है या फिर जो पंजाब, चंडीगढ़, उत्तराखंड, हिमाचल का हिस्सा है, वहां सामान्य से छप्पन प्रतिशत ज्यादा बारिश हुआ है। दक्षिण भारत का हिस्सा देखेंगे तो 22 प्रतिशत वहीं कम हुआ है, तो वहां सूखा का स्थिति हो जाएगा। जो तमिलनाडु, कर्नाटक, उसके बाद आपका पड़ जाएगा केरल, इन सब स्थिति में आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तो वहां का स्थिति यह है। मध्य भारत का यदि आप देखते हैं, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ सबका हिस्सा, तो सामान्य से तीन प्रतिशत ज्यादा बारिश हुआ है। वहीं पूर्वी और पूर्वोत्तर भारत की स्थिति देखते हैं, यानी कि नॉर्थ ईस्ट के सेवन सिस्टर जो स्टेट है पड़ते हैं वह, और फिर यूपी, बिहार, झारखंड, इन सब की स्थिति में देखेंगे तो सामान्य से उन्नीस प्रतिशत कम बारिश हुई है। तो जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि इस जगह पर सूखा की स्थिति हो गई है। अब ये देखिए भारत की राजधानी दिल्ली का हालात तो आप देखें ही हैं।
बल्कि झेल रहे हैं जो लोग दिल्ली में हैं, हम सभी उस चीज़ को हमने झेला है कि किस तरह से यहाँ दशकों का रिकॉर्ड तोड़ा है और बाढ़ की स्थिति बनी हुई है। अब यहाँ पर देखिए, प्रशासन के ड्राफ्ट एक्शन प्लान के अनुसार मौसम में बदलाव के कारण साल 2050 तक 2.75 लाख करोड़ का नुकसान हो सकता है और यह अपने आप में यह आंकड़ा बहुत बड़ा है। और यह किसके वजह से होगा, ध्यान रखिए, जलवायु परिवर्तन। इसका कोई और वजह नहीं है, मिल नहीं रहा है वैज्ञानिकों। वैज्ञानिक लगातार कह रहे हैं कि देखिए जलवायु परिवर्तन हो रहा है, और जलवायु परिवर्तन क्यों हो रहा है, तो ग्लोबल वार्मिंग। अब ये स्थिति ग्लोबल वार्मिंग की यह हो गई है कि आप इसे झुठला नहीं सकते हैं, लगातार यह स्थिति भयावह होती जा रही है। बदलते मौसम की वजह और क्या-क्या हो सकती है, इस पर हम थोड़ा सा चर्चा कर देते हैं। देखिए, मौसम में और समुद्र में जो परिवर्तन आ रहा है, उससे कहीं ना कहीं आप जलवायु परिवर्तन से जोड़ करके देखिए, ग्लोबल वार्मिंग से जोड़ कर दे सकते हैं। इस साल गर्मियों के दिनों में अब तक मौसम के चार रिकॉर्ड टूट चुके हैं और क्या-क्या स्थिति है देखिए। जुलाई में अब तक का सबसे अधिक गर्म दिन रहा है, इसी जुलाई के महीने में। वैश्विक स्तर पर जून का महीना सबसे अधिक गर्म बताया गया है और समंदर में बेहद अधिक गर्म लू चला है। उसके अलावा अंटार्कटिक महासागर में बर्फ में रिकॉर्ड कमी आई है, यानी कि बर्फ लगातार तेजी से पिघलता जा रहा है, तो समुद्र का जलस्तर बढ़ेगा और समुद्र का जलस्तर बढ़ेगा तो भूभाग जो है वह जल समाधि लेता चला जाएगा। तो यहाँ पर सिर्फ मनुष्यों के लिए नहीं बल्कि समुद्री पारिस्थितिकी जो है, जल जीवन जो समुद्र का है, जलीय जीव है, उनके लिए भी समस्या बन करके उभर के जलवायु परिवर्तन आ रहा है। रिकॉर्ड तौर गर्मी की स्थिति देखें तो इस बार पूरी दुनिया में जुलाई महीने में अब तक का सबसे अधिक जो गर्म दिन रहा है उसका रिकॉर्ड टूटता है, जिसकी चर्चा हमने की है। जलवायु पर निगरानी रखने वाली यूरोपीय संघ की एजेंसी है कॉपरनिकस। इसके अनुसार इस साल 6 जुलाई को वैश्विक तापमान जो है 70.08 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया था। धरती के गर्म होने के कारण के पीछे जीवाश्म से मिलने वाले, क्या-क्या जीवाश्म से मिलता है, तो तेल, कोयला या गैस, तो इससे उत्सर्जन होता है और इस उत्सर्जन से कहीं ना कहीं जो कार्बन का एमिशन होता है उसके वजह से ग्लोबल वार्मिंग होती है और जलवायु परिवर्तन एक बड़ा कारण बनता है। दुनिया के तापमान में बदलाव की स्थिति को आप जरा देखेंगे तो कितना भयावह नजर आएगा आपको। ये देखिए, यहाँ पर देखिए जून 1976 की स्थिति देखिए, यह दुनिया है और कितनी हरी भरी नजर आ रही है, कहीं कहीं गर्मी का स्थिति आपको देखने को मिलेगा। लेकिन ये अच्छा, ये नासा का सोर्स है, नासा ने इसे जारी किया है, तो इसीलिए आप बहुत ऑथेंटिक है। जून 2023 की जरा स्थिति देख लीजिए कि, कि पूरी दुनिया में क्या गर्मी के हालत हैं।
अब आप स्थिति का अनुमान लगा सकते हैं कि क्या परिवर्तन आया है और स्थिति देख लीजिए अब इस जगह पे है, यानी कि बहुत क्रिटिकल कंडीशन पे हम सब अब यहाँ से यहाँ तक पहुँच गए हैं। तो वह वक्त है कि जब अब हम सबों को इस पर सोचना पड़ेगा। अब इन सब चीजों के पीछे एक प्राकृतिक क्रिया छुपा हुआ है, उसे अल नीनो कहते हैं, ठीक है। अल नीनो पर एक बहुत डिटेल से वीडियो मैंने पहले भी बनाया है, तो आप उसे जाके देखिएगा। यहाँ पर बहुत विस्तार से चर्चा करना मुश्किल है, फिर भी हम थोड़ी बात करेंगे। देखिए, आमतौर पर क्या होता है कि अल नीनो की प्रक्रिया जो है पाँच छह महीने तक बहुत अधिक दिखाई नहीं देता है, लेकिन क्या होगा कि वैश्विक स्तर पर यह तापमान में वृद्धि कर देता है। अल नीनो का असर अगर देखें तो यह जलवायु परिवर्तन को प्रभावित करने वाला सबसे बड़ा और सबसे मुख्य कह सकते हैं प्राकृतिक एक घटना है, एक फेनोमेना है। यहाँ पर देखेंगे तो ये जो ऑस्ट्रेलिया का जो हिस्सा है वहाँ से गर्म जलधाराएँ यहाँ बढ़ना शुरू कर देती है और पेरू के तट तक, पेरू का जो ये वाला तट पश्चिमी तट पड़ता है, यहाँ जाकर के यहाँ जलधाराएँ टकराएगी। इस वजह से क्या होगा, यहाँ तो बारिश हो जाएगा, लेकिन यह जो हिस्सा पड़ेगा जैसे ऑस्ट्रेलिया और हिंद महासागर, इंडियन ओशियन इस जगह पर है पीछे, और यहाँ ये ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड का ये सब हिस्सा, ये सब जगह जो है यहाँ पर कहीं न कहीं सूखा की स्थिति बनेगी। तो अल नीनो के वजह से स्थिति काफी बदलती चली जाती है और भारत इसमें शामिल है। कहीं ना कहीं अल नीनो की स्थिति के वजह से पूरी दुनिया एक तरह से इसके चपेट में नजर आ रही है। इससे चार तरह के असर पड़ सकता है। अल नीनो की बात किया जा रहा है, कौन-कौन सी तरह के असर, जैसा कि मैंने कहा कि सूखा पड़ सकता है, तो सूखा का जो असर है, पहले भी मैंने कहा कि इंडियन ओशियन का जो क्षेत्र है वहाँ पर पड़ सकता है, ऑस्ट्रेलिया वाला जो हिस्सा है वहाँ पर सूखा का असर पड़ सकता है और बारिश का पैटर्न इससे बदल जाएगा। अब देखिए, बारिश का पैटर्न बदलता है तो इसका नुकसान सबसे ज्यादा जो है भारतीय उपमहाद्वीप को होने वाला है। क्योंकि मैंने पहले भी कहा कि मानसून आधारित हमारी कृषि है, अब कृषि पर इसका बुरा प्रभाव पड़ेगा और भूखमरी की समस्या आ जाएगी। लोगों के सामने खाने के सामानों की किल्लत होगी, कम बारिश होगा तो सही से फसल जो है उसका काम नहीं हो सकेगा, सिंचाई की व्यवस्था नहीं हो सकेगा। अब इसके वजह से क्या हो सकता है, तो महँगाई पर भी इसका असर पड़ सकता है। कहीं महँगाई अधिक हो सकती है तो कभी महँगाई घट भी सकती है। यहाँ पर समुद्री जल जंतुओं पर इसका असर पड़ेगा। मैंने पहले भी कहा था कि समुद्री जल जीवन जो है वह भी तहस-नहस कहीं ना कहीं हो रहा है और 135 तरह की मछलियाँ और समुद्री जीवों का अस्तित्व अब लगभग समाप्त हो चुका है इस अल नीनो की घटना के वजह से। गर्म होता समुद्र और सी लेवल जो है वो लगातार बढ़ रहा है और सी लेवल कहा जा रहा है कि पर ईयर जो है 3.5 mm के स्तर से बढ़ता जा रहा है। आप स्थिति को देख सकते हैं कि 2021 आते आते 100.8 mm तक समुद्र स्तर बढ़ चुका है और इसकी वजह से जैसा कि मैंने कहा कि द्वीपीय जो राज्य हैं, द्वीपीय क्षेत्र है, बहुत सारा द्वीपीय देश जो है वह सभी डूब जाएगा, वहां की स्थिति भयावह हो जाएगी।
समंदर के औसत वार्षिक तापमान में मई, जून और जुलाई के महीने में सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं, जो अभी की बात की जा रही है। अब यहाँ पर देखिए कि ये जो रेड आपको दिख रहा है या डार्क रेड ब्लैक दिख रहा है, यहाँ पर क्या हुआ है कि समुद्र का जो टेम्परेचर है वैश्विक स्तर पर वो लगातार बढ़ता चला गया है और यहाँ से इस तरफ देख सकते हैं, यानी कि ये जो है वो वार्मर एरिया है। यहाँ पर दिखाया गया है कि कंडीशन कितना खराब है और इस लेवल तक हम पहुंच चुके हैं। तो इस वजह से क्या होगा कि ग्लोबल वार्मिंग का जो असर है वो लगातार बढ़ता चला जाएगा। अच्छा, अब ये धरती जो गर्म हो रही है तो वायुमंडल में मौजूद गर्म हवा को समंदर ज्यादा सोख रही है, इस वजह से समुद्र की स्थिति और खराब होगी। तो कैसे, तो देखिए, यदि गर्मी है तो ओशियन जो है 93% एब्जॉर्ब कर रही है हीट को, और मेल्टिंग आइस 3% और जो महाद्वीप होते हैं वह 3% और एटमॉस्फेयर 1%। तो इस स्थिति में समुद्र की स्थिति ज्यादा दयनीय में दिख रहा है। तो यहाँ पर जलस्तर बढ़ना तय है और समुद्रीय जीव का तो जो अस्तित्व खत्म होगा सो होगा, लेकिन जैसा कि मैंने बार-बार कहा है कि मानव के लिए भी बहुत विकट स्थिति उत्पन्न होने वाली है। अंटार्कटिक में जमी बर्फ में रिकॉर्ड कमी आई है, यानी कि गर्मी के बढ़ जाने से बर्फ लगातार पिघल रहा है और तेजी से पिघल रहा है। तो बर्फ पिघलने के वजह से क्या होगा कि समुद्र का जलस्तर भी लगातार बढ़ता चल जाएगा। जुलाई में अंटार्कटिक सागर में मौजूद बर्फ की चादर में रिकॉर्ड कमी आई है। 1981 से लेकर 2010 के औसत की तुलना में देखें तो अंटार्कटिक से यूके के आकार का, यानी कि यूनाइटेड किंगडम की बात की जा रही है। अब यूनाइटेड किंगडम में सिर्फ ब्रिटेन नहीं है, इसके अलावा भी 3-4 देश। आपके लिए होमवर्क रहा, मैं कई बार ये बता चुका हूं, तो इसे देख लीजिएगा। तो यूनाइटेड किंगडम के आकार से 10 गुना बड़े हिस्से जितनी बर्फ अब तक पिघल चुकी है। अब अपने आप में समझ सकते हैं यह कितनी भयावह स्थिति होने वाली है। ब्रिटिश अंटार्कटिक सर्वे की डॉक्टर कैरोलिन होम्स का कहना है कि ग्लोबल वार्मिंग के कारण अंटार्कटिक सागर की बर्फ पिघल रही है। तो कहीं ना कहीं पूरा मुद्दा घूम के वहीं ग्लोबल वार्मिंग पर आ जाता है, ठीक है। मौजूदा स्थिति को देखें तो इलाके में मौसम में हो रही बदलाव के कारण भी यही हो सकता है और समुद्र के लहर का जो एक कारण है यह भी हो सकता है कि जलस्तर में लगातार वृद्धि हो। इसका कारण है कि बर्फ पिघलेगा और समुद्र की लहर भी बर्फ को कहीं ना कहीं तोड़ती है, पिघलने के लिए एक कारण दे सकती है। चलिए अब इस पर एक संभावित प्रश्न है प्रीलिम्स का, इसे देखते हैं। ग्लोबल वार्मिंग से उत्पन्न होने वाली कितने प्रतिशत अतिरिक्त गर्मी को महासागरों द्वारा अवशोषित किया जाता है? 93%, 73%, 78%, 60%। आपको जो भी सही जवाब लगे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख भेजिए। इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं, किसी दूसरे मुद्दे के साथ जल्द ही आपसे मुलाकात करेंगे। अपना ख्याल रखिए। Thank you.